नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो हमारा YouTube channel जिसमें हम आपके लिए लाते रहते हैं नए नए बिजनेस आइडियाज जो कि आप किसी भी जगह से शुरू करके आसानी से अच्छी कमाई कर सकते हो। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ और और बिजनेस आइडियाज देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।
आज हम बात करेंगे PAPER NAPKIN बिजनेस के बारे में। इस बिजनेस को शुरू करके कैसे अच्छा खासा मुनाफा कमाया जा सकता है, कहां से आपको मशीन मिलेगी और कैसे आपको इसको शुरू कर सकते हैं, कितना प्रोडक्शन होगा, कितना खर्चा आएगा, इन सब सब्जेक्ट्स पर आज हम बात करेंगे। उससे पहले आपको याद दिला दूं कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के ठीक नीचे सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसको दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही घंटी जैसे बटन को भी दबा दें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। PAPER NAPKIN का इस्तेमाल साफ सफाई की दृष्टि से ज़्यादा ही किया जा सकता है, लेकिन आपको आप इसको कहीं भी यूज़ होते हुए देख सकते हैं, जैसे कि रेस्टोरेंट, ढाबा, होटल्स और बड़े बड़े ऑफिस। इसके अलावा ब्यूटी पार्लर्स, यहाँ तक कि आजकल इसका उपयोग लोग घरों में भी करने लगे हैं। इसलिए इसके बिजनेस को शुरू करके आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया जा सकता है इसको शुरू करने के बाद। अब बात कर लेते हैं इसको कैसे शुरू किया जा सकता है और क्या-क्या इसके लिए ज़रूरत होगी। सबसे पहले आपको एक मशीन की ज़रूरत होगी जिससे कि इसको बनाया जाता है। उसके अलावा आप बात कर लेते हैं क्या-क्या और ज़रूरत है। तो आपको तीन लेबर की ज़रूरत होगी। एक स्किल्ड लेबर, मान लीजिए उस पर आप पंद्रह हज़ार रुपये महीने का खर्चा करते हैं, और दो अनस्किल्ड लेबर जिस पे आप लगभग पाँच पाँच हज़ार रुपये प्रत्येक के हिसाब से दस हज़ार रुपये उन पर भी खर्चा करते हैं। इसके अलावा आपको ज़रूरत होगी बिजली की, जिसमें आप लगभग साढ़े तीन किलोवाट पावर का कनेक्शन होना अनिवार्य है, जिसका खर्चा मान लेते हैं लगभग पाँच हज़ार दो सौ पचास आएगा प्रत्येक महीने। इसके अलावा प्रिंटिंग, इस पर आपको लगभग दस हज़ार रुपये खर्चा होगा प्रत्येक महीने, और कार्टून बॉक्स इत्यादि पर आपका लगभग आठ हज़ार पाँच सौ रुपये खर्चा हो जाएगा। और ट्रांसपोर्ट और रॉ मटेरियल की बात करें तो लगभग पाँच हज़ार रुपये इस पर भी खर्चा आएगा। इसके अलावा चाय, कॉफ़ी, इस तरह के सामानों में अगर पाँच सौ रुपये खर्चा मान लें तो इस तरह आपका एक महीने का टोटल खर्चा हो जाएगा चौवन हज़ार दो सौ पचास रुपये। अब बात कर लेते हैं कि कितना प्रोडक्शन होगा मशीन से और <clears throat> तो देखिए, मशीन को मान लेते हैं आप दिन में दस घंटे चलाते हैं, दस घंटे चलाने के बाद और महीने में एवरेज मान लेते हैं कि आपने केवल पच्चीस दिन ही चलाई, तो एक किलो जो रॉ मटेरियल होता है उसमें लगभग छह सौ पीस नैपकिन के बन जाते हैं और एक पैकेट में लगभग पचास पीस के हिसाब से मार्केट में ये सेल होता है। तो अब देख लेते हैं कि पर आवर कितना प्रोडक्शन होता है। प्रत्येक घंटे में इससे लगभग पैंतालीस किलोग्राम नैपकिन को आप तैयार कर सकते हैं। पर डे की बात की जाए तो ये हो जाएगा चार सौ पचास के जी और अगर महीने से डिवाइड कर दें तो ग्यारह हज़ार दो सौ पचास किलोग्राम नैपकिन का उत्पादन होगा प्रत्येक महीने। अब इसका थोड़ा निकाल लेते हैं कि क्या क्या कितना खर्चा हुआ और कितना इससे प्रॉफिट होगा। तो देखिए, एवरेज कॉस्ट इसकी जो होती है लगभग साठ रुपये पर केजी होती है और पर मंथ मिनिमम कॉस्ट अगर निकालें तो साठ गुणा ग्यारह हज़ार दो सौ पचास तो हो जाएगा छः लाख पचहत्तर हज़ार रुपये। और प्रोडक्शन कॉस्ट पर मंथ जो हमारा था, यानी कि जो खर्चा था वो था चौवन हज़ार दो सौ पचास रुपये। टोटल खर्चे की अगर बात करें तो एक महीने में तो हो जाएगा सात लाख उनतीस हज़ार रुपये आपका खर्चा हो जाएगा। इसके अलावा कुछ वेस्टेज भी हो सकता है। एक परसेंट अगर वेस्टेज भी माने तो ग्यारह हज़ार दो सौ पचास किलो हमने जो उत्पादन किया था उसमें एक परसेंट निकालें तो लगभग एक सौ बारह के जी इसका वेस्टेज हो जाएगा। तो टोटल हमारे पास प्रोडक्शन बचा ग्यारह हज़ार एक सौ सैंतीस के जी। एक एक किलो का जो रॉ मटेरियल होता है उसमें लगभग छः सौ पीस नैपकिन बन जाते हैं। अब हमारे पास जो सेफ बचा प्रोडक्शन वो है ग्यारह हज़ार एक सौ सैंतीस के जी। इसको छः सौ से गुणा कर दिया जाए तो छियासठ लाख बयासी हज़ार पाँच सौ पीस बन कर के तैयार हो जाते हैं। छियासठ लाख बयासी हज़ार पाँच सौ पीस इनको डिवाइड कर दें पचास पीस पीस पर पैकेट के हिसाब से तो टोटल बन जाएंगी हमारी एक लाख तैंतीस हज़ार छः सौ पचास पैकेटें। एवरेज इनका अगर हम बेचने का प्राइस निकालें तो एक पैकेट लगभग छः रुपये में सेल होती है और छः रुपये में एक पैकेट सेल हो रही है। टोटल हमारे पास एक लाख तैंतीस हज़ार छः सौ पचास पैकेट हैं तो इसका हो जाएगा आठ लाख एक हज़ार नौ सौ रुपये, यानी कि आपने आठ लाख नौ हज़ार एक सौ रुपये की इसको सेल कर दिया। अब यहाँ पर क्योंकि आपका तो पहले आपने मशीन भी खरीदी थी और बहुत सारी चीज़ों को लगाया था तो आपका खर्चा पहले साल कुछ ज़्यादा ही हो गया था, था लगभग सात लाख उनतीस हज़ार दो सौ पचास बैठा था। और आपने सेलिंग करने के बाद जो पैसा आपको आया वो सारे खर्चे काटने के बाद वो एक आठ लाख एक हज़ार नौ सौ था। उसमें से आप सात लाख उनतीस हज़ार दो सौ पचास को अगर घटा देंगे तो बहत्तर हज़ार छः सौ पचास रुपये का आपका प्रॉफिट बैठेगा प्रत्येक महीने का। अगर ये अभी देखिए आपने क्योंकि अभी सारा खर्चा किया है मशीनरी इत्यादि पर, ये खर्चा आपका हर बार नहीं होगा, सिर्फ एक बार हुआ है। अगली बार से आपको इससे दो से तीन गुना ज़्यादा प्रॉफिट हुआ करेगा प्रत्येक महीने।
तो दोस्तों ये था PAPER NAPKIN बिजनेस का पूरा डिटेल कि कितना इससे लाभ होगा, कितना प्रॉफिट होगा। और हाँ, मशीन की अगर कीमत की बात करें तो ये मशीन आपको मार्केट में लगभग चार से छः लाख के बीच में मिलती है। टोटल खर्चा आपका आ जाता है सात लाख उनतीस हज़ार, जो कि मैंने अभी बताया था। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जैसे दिखने वाले बटन को भी दबा दें, जिससे कि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। हम आपके लिए बहुत सारे बिजनेस रिलेटेड आइडियाज़ लेकर आते रहते हैं, जिनका नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।